Hello friends, welcome to our channel Analytical Hub. आज हम स्टार्ट करेंगे Name Reaction का सेकंड लेक्चर, जिसके अंदर हम पढ़ेंगे बैम्फोर्ड स्टीवन और Shapiro reaction. चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, हम इस रिएक्शन को पढ़ते क्यों हैं? इस रिएक्शन को पढ़ते हैं इसलिए ताकि हम हाइड्राजोन से हाइड्राजोन से अल्कीन बना लें। यानी इन दोनों ही रिएक्शन में हमें बैम्फोर्ड स्टीवन हो चाहे Shapiro reaction हो, इन दोनों ही रिएक्शन में हमें हाइड्राजोन से अल्कीन मिलेगा। ये ध्यान रखेंगे आप, ठीक है। दोनों ही केस में, दोनों ही केस में हम कार्बोनाइल कंपाउंड को यूज़ करेंगे। दोनों ही रिएक्शन में हम कार्बोनाइल कंपाउंड को यूज़ करेंगे, बट बेस में डिफरेंस होगा। यहाँ पे जो रिएक्शन कंडीशन होगी वहाँ पे हम बेस यूज़ करेंगे और दोनों ही कंडीशन में बेस डिफरेंट होंगे। देखिए, यहाँ मैं लिख रहा हूँ बैम्फोर्ड और यहाँ मैं लिख रहा हूँ Shapiro, ठीक है। इस तरफ सारा बैम्फोर्ड का जो मटेरियल, जो रिएजेंट यूज होते हैं वो मैं लिखूंगा और यहाँ Shapiro के लिखूंगा एरो पे। तो देखिए, सबसे पहले बात करते हैं Shapiro की। तो यहाँ पे हम यूज करते हैं T S N H N H two या T R N H N H two, या हम और क्या यूज़ कर सकते हैं, हम यूज़ कर सकते हैं A R S O two N H N H two, ये हम यूज़ कर सकते हैं यहाँ पे। फिर बेस क्या यूज़ कर सकते हैं, ये पहली कंडीशन थी। दूसरी कंडीशन है आप लिथियम बेस यूज़ करेंगे, जैसे B U L I, B U L I base आप यूज़ करेंगे, ठीक। फिर तीसरा, तीसरा क्या है, कोई इलेक्ट्रोफाइल लाएंगे आप, कोई इलेक्ट्रोफाइल यहाँ पे आप यूज़ करेंगे, ठीक है। तो जो प्रोडक्ट बनेगी, तो जो प्रोडक्ट बनेगी वो किस तरह की प्रोडक्ट होगी, तो प्रोडक्ट होगी kinetically controlled product, kinetically controlled product होगी ये। अब इधर आ जाइए, यहाँ पे, यहाँ पे पहला तो सेम ही रहेगा, T S N H N H two, T R N H N H two या A R S O two N H N H two, ये आप यूज कर सकते हैं। सेकेंड, सेकेंड में आप जो बेस यूज करेंगे वो है N A O M E, K H या NaOET, इस तरह के आप बेस यूज करेंगे। और थर्ड फिर यहाँ पे इलेक्ट्रोफाइल। ये यहाँ पे रिएक्शन कंडीशन है दोनों ही रिएक्शन की। अब यहाँ पे जो प्रोडक्ट बनेगा, यहाँ पे जो प्रोडक्ट बनेगा वो थर्मोडायनेमिकली कंट्रोल्ड होगा, थर्मोडायनेमिकली कंट्रोल्ड प्रोडक्ट होगा, ये ध्यान रखेंगे आप। इसे पहले नोट करेंगे, फिर हम वन बाय वन सारी रिएक्शन का मैकेनिज्म समझेंगे। इसे नोट कर लीजिए आप, ठीक। चलिए सबसे पहले हम पढ़ेंगे Bamford Stevens reaction का मैकेनिज्म। देखिए याद करिए Bamford Steven reaction mechanism में क्या कंडीशन थी। हम लेंगे कार्बोनाइल कंपाउंड, ये लिया। फर्स्ट हम रिएक्शन करवाते हैं T S N H N H two से, टोसाइल हाइड्राजोन के साथ, ठीक है। तो क्या टोसाइल हाइड्राजीन के साथ कराते हैं और प्रोडक्ट क्या बनेगा, एन, फिर आ जाएगा एन एच और टी एस, ये प्रोडक्ट बनेगा। ये एच टू ओ एलिमिनेट हो गया। फिर क्या होगा, जैसे ही ये एच टू ओ एलिमिनेट होगा, जैसे ही ये एच टू ओ एलिमिनेट होगा उसके बाद हम लाएंगे बेस को। और बैम्फोर्ड स्टीवन में हम किस तरह का बेस यूज़ कर स-, करते हैं, तो बैम्फोर्ड स्टीवन में हम एन ए ओ एम ई या के एच इस तरह का बेस यूज़ करते हैं। जैसे ही बेस यूज़ करेंगे तो जैसे ही बेस यूज़ करेंगे तो इस नाइट्रोजन से जो एसिडिक एच है वो बाहर चला जाएगा। इस नाइट्रोजन से जो एसिडिक एच था वो बाहर चला जाएगा। फिर, फिर क्या होगा, तो ये देखिए, अब, अब देखिए अब इसमें क्या करना है। फिर नेक्स्ट देखिए ये यहाँ आएगा, जैसे ही ये यहाँ आ जाए, जैसे ही ये यहाँ आएगा, ये यहाँ पर आएगा, ठीक। क्या बना, N double bond N T S, और यहाँ पे नेगेटिव चार्ज आया, यहाँ पे नेगेटिव चार्ज आ गया, ठीक है। फिर, फिर अब क्या करेंगे, तो देखिए अब ये जो पूरा है, ये जो पूरा मटेरियल है ये खुद ब खुद बाहर चला जाएगा। जैसे ही ये खुद ब खुद बाहर जाएगा तो देखिए यहाँ पे बन जाएगा कार्बीन, कार्बीन।
कार्बीन इंटरमीडिएट। तो आप ध्यान रखेंगे कि Bamford Stevens reaction के अंदर कार्बीन इंटरमीडिएट बनता है, और जैसे ही कार्बीन इंटरमीडिएट बनेगा, जैसे ही कार्बीन इंटरमीडिएट बनेगा आप फिर OH माइनस को लाएंगे। OH माइनस लाने के बाद अब देखिए यहाँ से भी H निकल सकता है, यहाँ से भी H निकल सकता है, पर हम लेस एसिडिक H बाहर निकालेंगे, जिससे हमें, जिससे हमें किस तरह की प्रोडक्ट मिले, जिससे हमें थर्मोडायनेमिकली कंट्रोल प्रोडक्ट मिले। और ये यहाँ पे इस तरह से, और यहाँ पे माइनस चार्ज, और इस माइनस चार्ज को स्टेबल करेगा। इस माइनस चार्ज में अब जब इलेक्ट्रोफाइल दे देंगे, इलेक्ट्रोफाइल दे देंगे तो यहाँ पे इलेक्ट्रोफाइल यहाँ तक भी आप छोड़ सकते हैं, क्योंकि अल्कीन तो हमारी बन चुकी है, अल्कीन तो हमारी बन चुकी है। सिंपल, इतना ही रखिए, सॉरी इतना ही रखिए आप, इलेक्ट्रोफाइल मत डालिए, ठीक है। ये रहा आपका प्रोडक्ट बन चुका है अल्कीन, इस तरह से। तो ये रहा Bamford Stevens reaction का मैकेनिज्म, ये नोट कर लीजिए। क्योंकि देखिए यहाँ पे आप इसको माइनस साइन आप रखेंगे ही, क्योंकि यहाँ चला गया। फिर आप इसे H plus दे दीजिए, जैसे ही आप इसे H plus देंगे या कोई इलेक्ट्रोफाइल देंगे, इस तरह की स्पीशीज आई जाना है। तो आप जब भी, तो आप जब भी रिएक्शन करवाएंगे तो यहाँ पे माइनस लाके नहीं छोड़ेंगे, आप इसे इलेक्ट्रोफाइल दे देंगे। इलेक्ट्रोफाइल H plus हो सकता है, E plus, इसलिए मैंने E लिखा था वहाँ पे, नोट करेंगे इसे। चलिए अब हम एग्जाम्पल देखते हैं इससे रिलेटेड, इस रिएक्शन से रिलेटेड अब हम एक एग्जाम्पल करेंगे, वो देखते हैं, ठीक। चलिए एग्जाम्पल हमें दिया है, देखिए अब हम पूरा मैकेनिज्म नहीं लिखेंगे, ये इस तरह से आपको दिया है, A R S O two N H N H two ये दिया है, फिर N A O M E दिया है, और लास्ट में हाइड्रोलिसिस करवाया है, ठीक है। तो क्या करेंगे आप, जैसे ही आपके पास देख लिया आपने कि N A O M E है, यानी ये Bamfordreaction है, तो Bamfordreaction में थर्मोडायनेमिकली कंट्रोल प्रोडक्ट बनता है, हो गया, ये आंसर आएगा आपका। उसी तरह से एक और एग्जाम्पल है, वो भी देखिए।
ये दिया है, और क्या बना है, एक दो, हाँ, N T S O S I M E three, यहाँ पे कुछ ठीक है, और यहाँ पे ये दिया है, और रिएक्शन कंडीशन आपको दी हुई है N A O M E dimethyl glyoxime और हीट, ये लिखा है। तो आपके पास ऑलरेडी हाइड्राजोन मतलब टॉसाइल हाइड्राजोन तैयार है। आप सीधा बेस से क्या करेंगे, आप बनाएंगे अल्कीन। तो ये रही, यहाँ डबल बॉन्ड लगेगा, क्योंकि यहाँ से अगर आप डबल बॉन्ड हटाएंगे, यहाँ से ब्रिज हेड की ओर से आप डबल बॉन्ड यहाँ से मतलब यहाँ से एच हटाएंगे तो कार्बन पे इस साइड पे ब्रिज हेड पे नेगेटिव चार्ज आ जाएगा, जो अच्छी बात नहीं होगी, इसलिए यहाँ पे आपको बॉन्ड लगाना है, बाकी as it is O S I M E three, ये आपका प्रोडक्ट होगा। ये नोट करेंगे आप। फिर हम पढ़ेंगे Shapiro reaction. Shapiro reaction, चलिए देखिए Shapiro reaction की कंडीशंस याद कीजिए। पहले तो अपने पास टोसाइल हाइड्राजीन तो था ही, टोसाइल हाइड्राजीन तो था ही, T S N H N H two, T S N H N H two. फिर सेकंड था बेस, कौन सा, lithium base B U L I. लेकिन आप ये लिथियम बेस 2.2 इक्विवेलेंट यूज करेंगे, यानी हमें इस बेस को दो बार यूज करना है। थर्ड वही आपका इलेक्ट्रोफाइल होगा कोई ना कोई, ठीक है। तो अब देखते हैं, देखिए सबसे पहले तो अपना हाइड्रोजोन बनेगा, टोसाइल हाइड्राजोन ये बना। फिर जैसे ही आप इसमें बी यू एल आई देंगे, बी यू एल आई देंगे, ठीक है, तो बी यू एल आई ये वाला जो एसिडिक एच है उसको बाहर निकालेगा, और इस नेगेटिव चार्ज को बैलेंस करने के लिए ये एल आई प्लस यहीं पे होगा, ठीक है, और टी एस ये बना। देखिए फिर एक और बार बी यू एल I use करेंगे आप, बी यू एल आई, लेकिन अब ये बी यू एल आई यहां से एच ना निकालते हुए यहां से एच निकालेगा लेस क्राउडेड साइड से। तो लेस क्राउडेड साइड से एच निकालने के कारण यहां पे नेगेटिव चार्ज, पॉजिटिव इस पे है टी एस। फिर देखिए अब ये क्या होगा, यहाँ पे ये यहाँ पे जाएगा, ये ऊपर इधर और ये टी एस बाहर, ठीक है। तो प्रोडक्ट क्या बनेगा, ये एन डबल बॉन्ड एन और माइनस चार्ज, देखिए, ठीक है। अब क्या होगा, ये माइनस चार्ज, ये माइनस चार्ज यहाँ आएगा और ये यहाँ आएगा, ठीक है। तो आपके पास क्या बन जाएगा प्रोडक्ट, ये नेगेटिव चार्ज बना, ये नेगेटिव चार्ज आ गया। अब इस पे आप इलेक्ट्रोफाइल दे देंगे और जैसे ही आप इस पे इलेक्ट्रोफाइल दे देंगे आपका प्रोडक्ट रेडी हो जाएगा, ठीक है। नोट करेंगे इसको। तो ये रहा Shapiro reaction का मैकेनिज्म। देखिए Bamford Stevens reaction के अंदर हमें थर्मोडायनामिकली कंट्रोल प्रोडक्ट मिलती है, लेकिन ये है kinetically control product. Bamford Steven के अं-, स्टीवन रिएक्शन के अंदर कार्बीन इंटरमीडिएट बनता है, लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है, कार्बन आयन कह सकते हैं कि इंटरमीडिएट बन रहा है। फिर Shapiro reaction के अंदर हम लिथियम बेस यूज करते हैं, लेकिन बैम्फोर्ड स्टीवन के अंदर हम बेस यूज करते हैं वो है N A O M E, K H, ऐसे mild reducing, mild base use करेंगे आप, ये नोट करेंगे इस बात को, ठीक है। चलिए फिर हम क्वेश्चंस करेंगे, ठीक है। इंक सूख जा रहा है यार। चलिए अब हम करते हैं क्वेश्चंस। सबसे पहला क्वेश्चन दिया है आपको R R double bond N N H S O two A R, ये दिया है, और फिर दिया है two B U L I H three O plus. देखिए अब हमारे पास ये दिया है टू बी ओ एल आई, यानी ये कैसी रिएक्शन है, Shapiro reaction. और Shapiro reaction में आप H कहाँ से निकालेंगे, तो Shapiro reaction में, Shapiro reaction में आप H उस जगह से निकालेंगे जहाँ पे, जहाँ पे काइनेटिकली कंट्रोल प्रोडक्ट बन जाए, उस जगह से निकालने पे काइनेटिकली कंट्रोल्ड प्रोडक्ट बन जाए, ये इस तरह से, और यहाँ H होगा, ठीक है, ये हो गया। और भी है क्वेश्चन हमारे पास, वो देखिए P H ये दिया है, और फिर यहाँ पे लिया है two B U L I T M E D A और डी टू ओ दिया है, डी टू ओ दिया है। ये क्वेश्चन दिया है आपके पास। तो देखिए ये भी Shapiro reaction का एग्जाम्पल है, यानी इस तरह से आपके पास यहाँ पे, यहाँ से, यहाँ पे डबल बॉन्ड आएगा और वो जो डी है, डी, डी यहाँ पे लग जाएगा इस तरह से। नोट करिए इसे भी। चलिए एक और क्वेश्चन करना है हमें, वो भी देख लीजिए आप, यही बहुत अच्छा क्वेश्चन है। देखिए इस क्वेश्चन को मैं आपको मैकेनिज्म के साथ करके दिखाऊंगा। एन एन एच ट्रिसाइल लिखा है ऊपर, ये ट्रिसाइल लिखा है, ठीक है। और यहाँ पे रिएक्शन कंडीशन में दिया है 2.1 इक्विवेलेंट BuLi hexane और TMEDA, ठीक है, ये दिया है आपके पास। चलिए इसको सॉल्व करते हैं। देखिए आपके पास आपको करवानी है सबसे पहले Shapiro reaction. Shapiro reaction में सबसे पहले आप इधर BuLi देंगे 1 इक्विवेलेंट। जैसे ही आपने BuLi दिया तो इस नाइट्रोजन पे नेगेटिव चार्ज आ गया और ये ट्रिसाइल ऐसा ही रहा, और इस नेगेटिव चार्ज को बैलेंस करने के लिए हमने लिथियम प्लस को यहाँ पे रखा। फिर एक और बार आप यूज करेंगे BuLi। जैसे ही आपने BuLi use किया, इस बार यहां से H निकलेगा, ये negative charge N negative TS Li plus, इस तरह से। अब देखिए ये जो नेगेटिव चार्ज है ये यहां जाएगा, ये यहां जाएगा, ये बाहर। जैसे ही इस तरह का अरेंजमेंट, मतलब ये एरो जाएगा, आपके पास इस तरह का प्रोडक्ट बनेगा, ठीक है। और ये ठीक, फिर, फिर क्या करेंगे आप, अब देखिए, अब ये जो ये यहां, ये यहां, ये यहाँ पे आ जाएगा, ये यहाँ पे बॉन्ड, यहाँ पे नेगेटिव चार्ज आया। अब ये जो नेगेटिव चार्ज है, अब ये जो नेगेटिव चार्ज है ये यहाँ जाएगा और ये यहाँ आएगा, ठीक है। और एक बायसाइक्लिक या बायसाइक्लिक कंपाउंड बन जाएगा और यहाँ पे नेगेटिव चार्ज, ठीक है। अब इस नेगेटिव चार्ज को हमें बैलेंस करना है, तो इस नेगेटिव चार्ज को बैलेंस करना है तो हम अभी यहाँ पे Li plus दे देते हैं। Li plus, ये जो यहाँ पे लिथियम था वो उस इस नेगेटिव चार्ज को बैलेंस करेगा। लेकिन अब मैं इसका इसमें इलेक्ट्रोफाइल दे दूं तो प्रोडक्ट कुछ इस तरह से बन जाएगा। इस नेगेटिव चार्ज पे एक इलेक्ट्रोफाइल आ जाएगा और यही आपकी प्रोडक्ट होगी, यही आपकी प्रोडक्ट होगी। नोट करेंगे इसे। चलिए एक और सवाल हम करते हैं। ये क्वेश्चन GATE 2016 में पूछे, देखिए क्वेश्चन जो पूछा गया है GATE 2016 में। मैं ऑप्शन नहीं बनाऊंगा, डायरेक्ट सॉल्व करेंगे हम इसे। ये दिया है, फर्स्ट आपको दिया है T S N H N H two, second, second आपको दिया है B U L I two equivalent, और थर्ड आपको दिया है D M F dimethyl formamide. देखिए किस तरह से होगा, तो देखिए सॉल्यूशन देखिए इसका। सबसे पहले जैसे ही आप इसके अंदर T S N H N H two डालेंगे, एन एच टू डालेंगे, ये प्रोडक्ट बनेगा, ये बना। फिर, फिर क्या है B U L I, B U L I क्या करेगा, बी यू एल आई इस नाइट्रोजन से H plus हटा देगा और इस नेगेटिव चार्ज को बैलेंस करेगा लिथियम, यहाँ टी एस। फिर एक बार और आप इसमें बी यू एल आई देंगे, जैसे ही आप इसमें बी यू एल आई देंगे यहाँ पे नेगेटिव चार्ज आएगा, ये आया। फिर ये नेगेटिव चार्ज यहाँ पे, ये यहाँ पे, ये बाहर, तो क्या बना, ठीक, ये यहाँ, ये यहाँ, ये आया, यहां तक आप आ गए। फिर अब आती है डीएमएफ की बारी। डीएमएफ क्या है? डाईमिथाइल फॉर्मामाइड। ये नेगेटिव चार्ज इस कार्बोनाइल कार्बन पे और प्रोडक्ट बनेगा आपका, आपका प्रोडक्ट आ जाएगा, शायद डी ऑप्शन था आ, इस सवाल में, ये पूछा था GATE 2016 में, ये आपका प्रोडक्ट है, नोट करेंगे इसे। तो ठीक है फ्रेंड्स, आज हमने सेकेंड Name Reaction कंप्लीट कर ली है, Bamford Stevens और Shapiro reaction. आई होप आपको मेरा ये लेक्चर पसंद आया होगा। Thank you.